देखो अपने पास एक relation दिया हुआ है ये वाला, और इसके अकॉर्डिंग अपने को क्या देना है, डोमेन और रेंज देनी है, ठीक है। और इसमें क्या है, एक्स कहाँ से बिलोंग कर रहा है, जीरो वन टू एक्स, और क्या है relation डिफाइन है जो कि, ठीक है, वाई भी ऐसा ही है भाई, ठीक है। वाई क्या है, यहाँ से वाई के ऊपर कुछ निष्कर्ष नहीं निकल रहा है भाई। वाई क्या है, ये वाई है, एक्स और वाई दोनों है, तो ये जो पहला है वो आपका एक्स का कंपोनेंट होता है, ये वाई क्या होता है, वाई का कंपोनेंट होता है, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं भाई क्या करने वाले हम, डिफाइन बाई, इस तरीके से हमने relation को डिफाइन किया, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई यहाँ से करते हैं भाई इसको सॉल्यूशन, ठीक है। तो आपके लिए देखिएगा कि क्या है कि यहाँ से पहले तो आपको क्या है भाई, एक तो सेट दिया हुआ है, सेट तो क्या है जहाँ पे एक्स इसमें से आपको डायरेक्ट एक relation ही दिया हुआ है। Relation आपको क्या दिया हुआ है कि एक्स, एक्स प्लस का फाइव सच दैट जो एक्स है वो बिलोंग कर किस में से कर रहा है, वन जीरो टू थ्री फोर और फाइव, ये इसमें से बिलोंग कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ से यदि आपको y को पकड़ना चाहोगे ना तो x तो आपका बिलोंग कर रहा है कहाँ से, जीरो वन टू थ्री फोर और, और फाइव, और जो आपको देखिए सेकंड यहाँ से y भी लेते हैं इसको, अब ये y है वो कितना है अभी x प्लस का y, अब यहाँ से आपको रेंज मिलना स्टार्ट हो जाएगी। देखिए कैसे मिलेगी वो देखिएगा। आपको देखो जहाँ पे x आपको लिखा हुआ है ना वहाँ पे क्या लिखना है, x की वैल्यूज पुट करनी है। तो यहाँ से क्या करेंगे भाई, x बराबर आप रखोगे क्या, जीरो रखोगे, x इक्वल टू वन रखोगे, x इक्वल टू टू रखोगे, और यहाँ से x इक्वल टू क्या रखोगे भाई थ्री, और x equal to four, x equal to five, ये वैल्यूज आप यहाँ पे राइट डाउन करने वाले हो, ठीक है। अब गेट क्या होगा देखिएगा, गेट क्या होने वाला y, अब यहाँ पे x की वैल्यू क्या रख दो जीरो, तो यहाँ से फाइव, y की वैल्यू जैसे x की जगह वन रखोगे यहाँ पे सिक्स, जैसे y इक्वल टू टू रखोगे तो यहाँ पे सेवन, जैसे यहाँ पे थ्री रखोगे यहाँ पे एट, जैसे यहाँ पे फोर रखोगे तो नाइन, जैसे आप यहाँ पे फाइव रखोगे यहाँ पे टेन। यहाँ तक क्लियर है आपको बातें। तो इस प्रकार से अपने पास देखो कि इसकी डोमेन क्या है, इसकी रेंज क्या है। यदि आप इसका डायग्राम बनाना चाहोगे वो भी आप अच्छी तरीके से बना सकते हो भाई, क्या है, ठीक है। अब की बार अपने को ये तो दिया हुआ नहीं कि भाई कौन से सेट से कौन से पे है, बट यहाँ से यदि y ये इसका रेंज सेट है, ठीक है, तो x देखो, x आप लेट कर लो भाई, x है वो ए सेट है, ठीक है, और इसको लेट कर लो भाई बी सेट है, और यहाँ से एक relation है। देखो यहाँ पे क्या है भाई, जैसे आप x की वैल्यू जीरो वन टू है, फिर थ्री है, फिर फोर है, फिर फाइव है, ठीक है। इसमें देखो जीरो ऐड करने पे आपको वाई मिला फाइव है, और यहाँ पे सिक्स मिला है, और यहाँ पे सेवन मिला है, यहाँ पे एट मिला है, यहाँ पे नाइन मिला है और यहाँ पे टेन मिला है। अब जैसे आप इसको सोल्व करोगे तो देखिएगा, अब देखो जीरो की मैपिंग किसके साथ हो रही है, फाइव के साथ, इसके साथ, किसके साथ, सिक्स के साथ, सेवन के साथ, फिर थ्री का एट के साथ, फोर का नाइन के साथ, ये टेन के साथ। यहाँ से पूरा relation आपको देखो डिटो का डिटो विजुअलाइज हो गया, ठीक है। तो आप इसको देखो, इसका ये जो सारे एलिमेंट्स यहाँ पे काम में आ रहे हैं, इसका मतलब ये आपकी डोमेन होगी, ये आपकी रेंज हो गई, ये तो Definition है। तो यहाँ से आप देखिएगा कि ये यहाँ से अब देखो इस relation का आपको क्या देखना, ऑर्डर्ड पेयर देखना है भाई, आर यानी relation है। तो यहाँ से देखो आप जैसे जीरो दिया तो आपको फाइव मिला, जैसे आपने वन दिया आपको सिक्स मिला, जैसे टू दिया आपको फाइव मिला, जैसे थ्री में दिया आपको कितना मिलेगा से थ्री देने पे आपको कितना मिलेगा भाई, टू देने पे सेवन मिल रहा है, थ्री थ्री देने पे आपको क्या मिलेगा फाइव एट, और आपको देखिएगा कि यहाँ से फोर देने पे आपको मिलेगा नाइन और फाइव देने पे आपको मिलेगा टेन। यह आपके लिए सेट हो गया। अब इसमें आप रेंज, डोमेन सब कुछ बता सकते हो भाई। डोमेन क्या आपका, ये जो फर्स्ट एलिमेंट्स होते हैं ना, ये ये वाले, ये आपके लिए क्या होते हैं, डोमेन का काम करते हैं भाई। तो यहाँ से डोमेन लिख दो वन टू थ्री और ये थ्री फोर और फाइव। और इस डायग्राम से भी शो हो रहा है कि जो फर्स्ट एलिमेंट है ए सेट के, वो सारे के सारे क्या आपके डोमेन के एलिमेंट हैं। इसी प्रकार यदि आप देखो रेंज में जाना चाहो, रेंज में जाना चाहो तो आपके लिए क्या आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा, सेवन आएगा और एट आएगा, नाइन आएगा, टेन। ये यहाँ तक क्लियर आई होप। तो डोमेन आ गया, रेंज हो गया, क्वेश्चन हो गया खत्म।